Pankaja Munde आखिर क्यों मुखर हो गई है? तो Maharashtra में सत्ता जाते ही कहीं ना कहीं देवेंद्र फडणवीस के खिलाफ आवाज जो है वो Pankaja Munde की बुलंद हो गई है और समर्थकों की बैठक बुलाकर शक्ति प्रदर्शन का कहीं ना कहीं संकेत उन्होंने दिया है और फेसबुक पर पोस्ट के जरिए उन्होंने ये संकेत शक्ति प्रदर्शन के। तो Maharashtra में BJP की सत्ता जाते ही देवेंद्र फडणवीस के खिलाफ आवाज बुलंद होती दिखाई दे रही है। पार्टी नेता Pankaja Munde ने फेसबुक पोस्ट के जरिए शक्ति प्रदर्शन के संकेत दिए हैं। Pankaja Munde ने पिता गोपीनाथ मुंडे की बरसी पर 12 दिसंबर को समर्थकों की बैठक बुलाई है। उन्होंने कहा है कि वो 8 से 10 दिन में बड़ा फैसला लेंगी। तो Pankaja Munde ने पोस्ट में लिखा है कि चुनाव में हार के बाद समर्थकों के कई फोन मैसेज आए और मिलने का आग्रह किया गया, लेकिन राजनीतिक स्थिति ऐसी रही कि समर्थकों से मिलना नहीं हो सका। तो अब समर्थकों की बैठक बुलाकर बड़ा फैसला लेने की बात Pankaja Munde की तरफ से और एक बड़ा संकेत कहीं ना कहीं उनकी तरफ से देखा जा रहा है। तो Pankaja Munde ने ये फेसबुक पोस्ट के जरिए सीधे तौर पर चेतावनी, तो जिस तरह से Maharashtra में BJP की सत्ता गई उसके बाद देवेंद्र फडणवीस के खिलाफ कहीं ना कहीं अब जो आवाज है वो बुलंद होती दिख रही है। पार्टी नेता Pankaja Munde ने फेसबुक पोस्ट के जरिए शक्ति प्रदर्शन का संकेत दिया। उन्होंने कहा है कि समर्थकों की बैठक बुलाकर जल्द लूंगी बड़ा फैसला। तो यहां पर Pankaja Munde ने सीधे तौर पर बड़ा फैसले के जरिए एक कड़ी चेतावनी जरूर यहां पर दिख रही है। उन्होंने कहा है कि 12 दिसंबर को समर्थकों की बैठक बुलाई है और 8 से 10 दिन में बड़ा फैसला लेंगी। Pankaja Munde ने पोस्ट में लिखा कि चुनाव में हार के बाद समर्थकों के कई फोन मैसेजेस आए और मिलने का आग्रह किया गया, लेकिन राजनीतिक स्थिति ऐसी रही कि समर्थकों से मिलना नहीं हो सका। तो 8 से 10 दिन में बड़ा फैसला लेने की बात उन्होंने दी है और इसके साथ ही एक बड़ा संकेत देने की कोशिश पार्टी नेता Pankaja Munde की तरफ से। तो फेसबुक पोस्ट के जरिए शक्ति प्रदर्शन के संकेत उन्होंने दिए हैं। तो Pankaja Munde ने पिता गोपीनाथ मुंडे की बरसी पर 12 दिसंबर को समर्थकों की बैठक बुलाई है।